Hello friends, welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज की वीडियो नेशनल पेंशन स्कीम से संबंधित है। नेशनल पेंशन स्कीम 1 अप्रैल 2004 से ऑल इंडिया में लागू हो चुकी है। साथियों, अभी हाल ही में NPS में 4 बड़े बदलाव हुए हैं और ये 1 अक्टूबर से लागू होने हैं। इनके विषय में आज की वीडियो है। वीडियो बनाने का मकसद आप सभी को अपडेट करना है, क्योंकि अनेक साथी ऐसे हैं, अनेक भाई बहन ऐसे हैं जो NPS में निवेश कर रहे हैं और उनको इन बदलाव के बारे में पता होना बहुत जरूरी है। तो आज की वीडियो में मैं NPS में जो 4 बदलाव हुए हैं इसकी आपको पूरी डिटेल देने वाला हूं। साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप मेरा YouTube channel subscribe करें, जिससे आपको इसी प्रकार के अन्य वीडियो समय समय पर मिलती रहे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नई Delhi, pension fund regulatory and development authority और insurance regulatory and development authority of India ने हाल ही में नेशनल पेंशन स्कीम सब्सक्राइबर्स और पेंशन भोगियों के लिए कई बदलाव किए हैं। अगर आप NPS में निवेश करते हैं या सेवानिवृत्त होने वाले हैं तो आपको इनकी जानकारी होना जरूरी है। चलिए आपको बताते हैं कौन कौन से बदलाव हुए हैं। नंबर 1, NPS ई नॉमिनेशन प्रोसेस बदल जाएगा। पेंशन नियामक ने हाल ही में सरकारी और कारपोरेट क्षेत्र के ग्राहकों दोनों के लिए ई नामांकन की प्रक्रिया में बदलाव किया है। नई प्रक्रिया के मुताबिक अब नोडल कार्यालय के पास एक बार ई नामांकन अनुरोध को स्वीकार या अस्वीकार करने का विकल्प होगा। अगर आवेदन किए जाने के 30 दिन तक नोडल अधिकारी ई नॉमिनेशन पर फैसला नहीं लेता है तो request central record keeping system के जरिए स्वीकार कर ली जाएगी और यह नया नियम 1 अक्टूबर से लागू होने जा रहा है। नियम नंबर 2, एन्युटी प्लान के लिए अलग फॉर्म नहीं। NPS मैच्योर होने के समय ग्राहक को एन्युटी के लिए अलग से फॉर्म नहीं भरना होगा। अब प्रपोजल फॉर्म भरने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि एग्जिट फॉर्म से ही एन्युटी प्लान के लिए आवेदन हो सकेगा। पहले NPS ग्राहकों को PFRDA में एक एग्जिट फॉर्म भरना होता था, साथ में लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में एन्युटी प्लान खरीदने के लिए डिटेल प्रपोजल फॉर्म भरना होता था और इसी आधार पर पेंशन मिलती थी। साथियों, ये जो एन्युटी होती है ये एक प्रकार की निवेश योजना है जो रिटायरमेंट के लिए उपयोगी होती है। यह प्लान ज्यादातर बीमा कंपनी बेचती है, आप सभी को मालूम है। इस प्लान में निवेशक एक मुश्त या टुकड़ों में निवेश कर सकता है। निवेशक के रिटायरमेंट के बाद उसे जमा राशि और उसके ब्याज में से एक निश्चित राशि पेंशन के रूप में मिलती रहती है।
यह राशि निवेशक के जिंदा रहने तक मिल सकती है और निवेशक के बाद उसके पति पत्नी के जिंदा रहने पर भी उसको मिल सकती है। लेकिन यह सब कुछ उस पर निर्भर करता है कि आपने किस प्रकार की एन्युटी योजना का चयन कर रखा है, ये सब उसी पर आधारित है। अगर निवेशक कोई निश्चित प्रतिशत की पेंशन चुनता है तो उसका जोखिम कम हो जाएगा और बीमा कंपनी को ही जोखिम झेलना पड़ेगा। चलिए मैं आपको बता देता हूं लगे हाथ कि एन्युटी कितनी तरह की होती है। तो दोस्तों, एन्युटी दो प्रकार की होती है। ये दो तरह से आप जो पेंशन लेते हैं उसके समय के हिसाब से होती है। नंबर एक, अगर एन्युटी में निवेशक एक मुश्त निवेश करके तुरंत ही पेंशन लेना शुरू कर देता है तो उसको इमीडिएट एन्युटी कहा जाता है। इस तरह का एन्युटी प्लान जो निवेशक रिटायरमेंट के नज़दीक हैं या फिर जो रिटायर हो चुके हैं उनके लिए बेस्ट होता है, उनको इस लेना चाहिए। ये जो इमीडिएट एन्युटी होती है, अगर कोई तुरंत रिटायर हो रहा है हाल ही में तो ये उसके लिए बहुत फायदेमंद है। तो एक होता है डिफर्ड एन्युटी। अगर निवेशक धीरे धीरे निवेश करता है, यानी कि अगर ये आपका रिटायरमेंट थोड़ा दूर है तो आप इसमें धीरे धीरे निवेश कर सकते हैं और कुछ सालों के बाद पे आउट ले सकते हैं। यह उन निवेशकों के लिए बेहतर है जिन्हें रिटायर होने में बहुत समय बाकी है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा सेलेक्ट करते हैं। चलिए अब हम तीसरा नंबर बताते हैं आपको कि तीसरा क्या बदलाव होना है। डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट कभी भी कराएं जमा। NPS के जो पेंशनर हैं अब डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट कहीं से और कभी भी जमा करा सकेंगे। यह सर्टिफिकेट आधार वेरिफिकेशन पर आधारित होगा। इसी में जीवन प्रमाण भी आता है, जिसमें आधार से सत्यापन किए जाने की व्यवस्था होती है। यह काम फेस RD app से हो सकता है, जिसमें मोबाइल में ऐप डाउनलोड करके अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट बनवाया जा सकता है। यह सर्टिफिकेट एन्युटी देने वाली लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में जमा कराना होता है। यह काम अब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से पूरा किया जा सकेगा। नंबर 4, जो बदलाव हुआ है, क्रेडिट कार्ड से पैसा जमा नहीं। NPS के टीयर 2 खाता धारक अब अकाउंट में क्रेडिट कार्ड से पैसा जमा नहीं कर सकेंगे। यह नंबर जो है, यह नंबर 3 अगस्त 2022 से लागू है। NPS tier 2 खाते में क्रेडिट कार्ड को मोड ऑफ पेमेंट में रखते हुए पैसे जमा नहीं किए जा सकते। PFRDA ने अपने सभी पॉइंट्स ऑफ प्रेजेंसेस से क्रेडिट कार्ड से पेमेंट पर तत्काल रोक लगाने का निर्देश दिया है। सर्कुलर के मुताबिक सभी PPO को निर्देश दिया गया है कि वे तत्काल प्रभाव से NPS tier 2 खाते में क्रेडिट कार्ड से पेमेंट लेना बंद कर दें। हालांकि NPS tier 1 खाते में अभी भी क्रेडिट कार्ड से पैसे जमा करने की छूट मिली हुई है। तो साथियों, ये 4 बदलाव हैं जो आपको मालूम होने चाहिए। वीडियो बनाने का मकसद आपको अपडेट देना था। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, इस पर कमेंट करें और अपने अन्य साथियों को भी शेयर करें। साथ ही मेरा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे नई वीडियो में। धन्यवाद।